Hi, welcome to my channel. तो मैंने ना जो फर्स्ट वाली वीडियो मैंने पोस्ट किया था, जो शॉर्ट्स पोस्ट किया था, उसके बाद मैंने एक डिटेल वीडियो लॉन्ग में पोस्ट की थी और आज मैं कुछ और आपके साथ शेयर करूँगी उसी टॉपिक पे कि मुझे किस तरह की infection एलर्जीज़ हुई थी और इसकी रीज़न क्या है, क्यों ये एलर्जीज़ हमको होती है, काइंड ऑफ that. तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताऊँ, मुझे एट्थ ऑफ अगस्त को infection हुई थी और उसके बाद मैंने टेन डेज़ के अंदर मेरी स्किन एकदम ठीक हो गई और अब आप देख सकते हो मार्क्स थोड़ी बहुत है but no infection and no active acne और पिंपल एट ऑल, और बहुत ज़्यादा हेल्दी स्किन अब मेरी है। तो मैं बताऊँ कि क्यों ये infection जो है, क्यों ये जो रिएक्शन है तो वो स्किन पे होती है। बहुत कमेंट सेक्शन में आपने ये बताया कि आपको ये प्रॉब्लम हुई है और अभी आप उसको ट्रीट कर रहे हो। तो फर्स्ट मैं आपको बताती हूँ कि क्यों होती है ये infection. बहुत सारे रीजन है, सब के जो आउटकम होती है, जो ये रिएक्शन के जो जो होते हैं, जो स्किन पे जो इफेक्ट्स दिखते हैं वो एकदम एक तरह के हैं। फर्स्ट है एटोपिक डर्मेटाइटिस, वो कि एक तरह की एक्जिमा है, वो बच्चों में ज़्यादातर पाए जाते हैं बट बड़ों को भी ये होती है और उसको ट्रीट करना थोड़ा सा टफ है। I mean ten twenty years with doctors prescribed medicine आपको ये ट्रीट करने की ज़रूरत है। सेकंड जो है वो है आपको fungal infection हो सकती है और बैक्टीरियल infection, जो कि मानसून के सीज़न पे बहुत ज़्यादा कॉमन है एंड इससे बहुत ज़्यादा कॉन्टामिनेशन हो सकती है। काइंड ऑफ आप किसी चीज़ को टच करके रखे हैं पहले से, उसके बाद आपने फेस को टच किया, उससे कॉन्टामिनेशन हो गया और आपकी जो स्किन है उसकी ये हालत होगी, हो सकती है। एक और चीज़ हो सकती है that is आपने ऐसे किसी चीज़ को हाथ लगाया है जहाँ पे पहले से ही कुछ इन्फेक्शंस थे, शायद इसके वजह से नेल्स से हो सकते हैं, मेरे भी नेल्स हैं, नेल से आपको ये infection हो सकती है। अगर आप किसी तरह से फेस पे स्क्रैच किया, इचिंग हो रही थी तो आपने स्क्रैच किया, उसके बाद ही infection आपको हो गए है, हो सकता है। वाटर से हो सकते हैं बट you know कभी ऐसा हो सकता है कि वो वाटर कॉन्टामिनेटेड था पहले से, उसके बाद आपको हुआ, ये हो सकता है। बट वाटर से होना, अगर आप एक ही जगह के वाटर बहुत दिनों से यूज़ कर रहे हो तो शायद आपको ये नहीं होगा। और एक last but not the least, barrier जो डिस्टर्ब होती है, आपने कोई गलत प्रोडक्ट यूज़ कर लिया या फिर कोई प्रोडक्ट आपको सूट नहीं कर रहा है या फिर बहुत ज़्यादा एक्टिव और एसिड्स यूज़ करने की वजह से आपकी स्किन की यह हालत हो सकती है। That's very normal.
इसी कुछ कारण की वजह से आपको ये होता है। तो चलिए जान लेते हैं कि ये जो होता है उसकी जो आउटकम होती है स्किन पे किस तरह के रिएक्शंस देखने को मिलते हैं। फर्स्ट ब्लिस्लर्स ब्लिस्लर्स होते हैं जो छोटे छोटे दाने होते हैं जिसमें पस भरे होते हैं, वो ब्लिस्लर्स होते हैं, वो हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा रेड हो जाती है स्किन, बहुत ज़्यादा फ्लेकी इची स्किन निकलने लग जाता है कहीं कहीं जगह से, फूल जाता है एकदम से चेहरा। और उसके बाद एक और चीज़ भी होती है जो स्किन में ना ब्लड वेसल्स दिखने को लग जाते हैं। ये बहुत सारे लोगों के साथ होता है बट मेरे साथ नहीं हुआ। ये एक्सट्रीम लेवल में इन्फेक्शन की वजह से शायद होगा या फिर अटोपिक डर्मेटाइटिस। और इचिंग होती है, बहुत ज़्यादा ड्राई फील को, कितना भी ज़्यादा moisturiser लगाओ आपकी स्किन ड्राई तब भी फील करेगी। ये ज़्यादा आउटकम होती है कुछ इस तरह के। और उसके साथ साथ आपको नेक या फिर बॉडी के दूसरे पार्ट्स पे भी इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकते हैं, दैट्स वेरी कॉमन. अगर आपकी स्किन पे अलग अलग जगह पे इन्फेक्शंस हो रहे हैं, I think face, neck, arms, elbows, even scalp, itchiness same है, तो हाँ आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और ट्रीटमेंट लेनी चाहिए। That is eczema. Okay, eczema एक जेनेटिक डिजीज़ है, अगर आपकी पेरेंट्स को है तो शायद आपको हो सकती है, अगर नहीं है तो भी आपको हो सकती है। और जो फंगल बैक्टीरियल इन्फेक्शन है बहुत जल्दी से ट्रीट हो जाते हैं। जो बैरियर डिस्टर्ब है वो ट्रीट होने में वन टू टू मंथ्स लगते हैं, बट बैक्टीरियल जो इन्फेक्शन अगर आपको हुए हैं या फिर fungal infection वो बहुत ही कॉमन है मानसून के सीज़न पे, बहुत सारे लोगों को होते हैं, तो वो अच्छी तरीके से घर पे ट्रीट हो सकते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप इसको ट्रीट करोगे। First of all don't panic. अगर आप फेस कर रहे हो कि हाँ आपको इन्फेक्शन हुआ है तो पैनिक मत कीजिए, बहुत जल्दी डिसीजन मत लीजिए कि डॉक्टर के पास जाना है। प्लीज़ वेट, जज कीजिए, देखिए कि क्या क्या जो क्या क्या आपको सिम्टम्स है वो हो रहे हैं, उसके बाद आप डॉक्टर के पास जाइए अगर आपकी ज़रूरत हो तो। डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा, बहुत सारे डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा स्टेरॉइड्स दे देते हैं, that's not good for our skin. Okay, lifestyle and food habit आपको बिल्कुल चेंज करनी पड़ेगी। लाइफस्टाइल इन द सेंस आप eight hours of minimum sleep आपको रखना पड़ेगा। अगर आपकी हेयर छोटे हैं, फेस पे आते हैं तो हेयर को प्लीज़ टाई अप करके रखिए। अगर आप बहुत ज़्यादा काम करते हैं, वर्कआउट करते हैं, तो मैं आपको रेकमेंड करूँगी आप कुछ दिनों के लिए उसको बंद रखिए, क्योंकि जितना ज़्यादा ब्लड फ्लो आपकी चेहरे पे या फिर बॉडी के इन्फेक्शंस पार्ट पे होंगे तो हाँ वो बहुत ज़्यादा जलेंगे और आपको तकलीफ़ पहुँचाएंगे। तो प्लीज़ आप थोड़ी देर के लिए बंद रखिए। आपको पिलो कवर चेंज करना पड़ेगा हर डे, बार बार फेस को टच मत कीजिए, दैट्स वेरी इलीगल. अगर आप कोई भी मेडिकेटेड प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं तो प्लीज़ एक बार जानकारी ले लीजिए, वो प्रोडक्ट वाकई में आपको ज़रूरत है या फिर नहीं, क्योंकि उल्टा सीधा प्रोडक्ट लगाने की वजह से और भी बात बिगड़ सकती है, तो डोंट यूज़ दैट. ओके, तो लाइफस्टाइल चेंज करने के बाद आता है फूड हैबिट। आपको शुगर, मिल्क, इससे आपको दूर रहना पड़ेगा। अगर आपको किसी भी चीज़ से एलर्जी है तो प्लीज़ उससे भी दूर रहिए। अगर आपको एलर्जीज नहीं है एग, ब्रिंजल, पॉन्ड्स, इस सबसे, तो आप वो भी ना खाएं उस थोड़ी दिन के लिए तो अच्छे है, क्योंकि वो ना एलर्जी को एग्जगरेट करता है, तो शायद आपको और ज़्यादा एलर्जीज हो जाए। उसके बाद आपको three litres of water day खाना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। डिटॉक्स वाटर बना सकते हैं आप, डिटॉक्स वाटर बना के खा सकते हैं, बहुत अच्छे हैं। कोई भी तरह के मिल्क टी, कॉफ़ी, इससे आप दूर रहिए। Cigarette, alcohol if you consume तो दूर रहिए उससे, क्योंकि वो एलर्जीज़ को बढ़ावा देती है। हाँ, ग्रीन टी आप खा सकते हैं, बहुत बेनिफिशियल है ग्रीन टी, टॉक्सिन्स को दूर करता है बॉडी से, मुझे तो बहुत बेनिफिट मिला इससे। एक और चीज़, होम रेमेडीज़ अप्लाई मत कीजिए, क्योंकि होम रेमेडीज़ की पीएच हम नहीं जानते और हमारी स्किन की पीएच बिगड़ जाती है अगर हमको इन्फेक्शन होती है तो, तो इसकी वजह से होम रेमेडीज़ अप्लाई मत कीजिए, शायद उससे आपकी इन्फेक्शन और बिगड़ सकती है। ठीक है, बहुत जल्दी जल्दी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, एक बार एनालाइज करने के बाद जाओ, क्योंकि इस तरह के इन्फेक्शन ट्रीट हो जाते हैं। एक हफ्ते के बाद भी अगर कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं है तो डॉक्टर के पास जाओ। Most important thing, skin care diet. And now confuse, let me explain. Skin care diet मतलब कोई भी एक्टिव्स नहीं, कोई भी एसिड्स नहीं, कोई भी मास्क, कुछ तरीके का क्ले मास्क, फेस पैक, कुछ नहीं। No cleansing oil, no cleansing balm, just sunscreen, moisturiser, अच्छे तरीके का एक toner and face wash. Sunscreen उतारना है तो एक ही फेस वॉश से आप डबल क्लेंस कर सकते हो। मैंने किया है, मैं वो ही करती हूँ, तो वीडियो मेरी चैनल पे है, कैसे कर सकते हो डिटेल पे है, तो जाके चेक कर सकते हो। तो यही कुछ प्रोडक्ट आप यूज़ करो, नथिंग, कुछ नहीं, दो हफ्ते के लिए सब कुछ छोड़ दो, बस यही यूज़ करो। अगर आपकी फेस पे बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही है, तो आइस मसाज करो, बहुत अच्छी तरीके से काम करता है वो आ, फेस को काम डाउन करने में, कूल डाउन करने में। ठीक है, टोनर बहुत इंपॉर्टेंट है। टोनर में वो दो बेस्ट टोनर जो मैंने यूज़ किया है, फर्स्ट जो कोरियन टोनर है, एक दोनों ही कोरियन टोनर है, Dokdo Toner Round Lab का और एक Centela Aciatica टोनर। ये दो टोनर मुझे बहुत काम आए, बहुत अच्छी तरीके से ये मेरी स्किन को जो हील किया, कूल डाउन किया, काम किया, इन्फ्लेमेशन रेडनेस को कम किया। और जो moisturiser, मैं दो moisturiser मैंने यूज़ किया था। फर्स्ट Cetaphil का ये DAM moisturiser और ये है फार्मूला आर एक्स का bairer relief moisturiser. दोनों अमेजिंग हैं। अगर ये दोनों आपको नहीं यूज़ करना है तो डॉक्टर सेठ का जो विटामिन सी moisturiser है वो आप यूज़ कर सकते हो, वो भी अच्छा है बहुत, बट मैंने दोनों यूज़ किए थे तो मैंने बताया। और सनस्क्रीन मस्ट मस्ट बहुत हाँ पहले ये कर लो। घर में रहते हो तो भी आपको सनस्क्रीन लगाना पड़ेगा। अगर आप ये सोचते हो कि इन्फेक्शन है लगाओ या नहीं लगाओ, हाँ आपको लगाना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तब आप, हमारी स्किन की जो बैरियर है वो बिगड़ चुकी होती है और स्किन बैरियर हमें प्रोटेक्ट नहीं कर पाती, ठीक है। स्किन बैरियर हमें बहुत तरीके से प्रोटेक्ट कर पाती है, तो वो अगर नहीं कर पाती तो स्किन और भी बिगड़ सकती है। तो सनस्क्रीन इंपॉर्टेंट है। तो मैंने यूज़ किया था ये सनस्क्रीन Fixderma का, और मैंने एक बार ये भी यूज़ किया था सनस्क्रीन। तो आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो। अगर आप अफोर्डेबल ऑप्शन चाहते हो, एक्वालॉजिका का ये वाटरमेलन एंड ड्यूई जो सनस्क्रीन है वो भी अच्छा है, तो आप जाके चेक कर सकते हो, यूज़ भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसी तरीके से मैंने जो कि मैंने स्किन को ट्रीट किया, उसी के बाद जाके मेरी स्किन ठीक हुई है। आ, जो तीन चार दिन मुझे बहुत तकलीफ़ हुई है, तीन चार दिन कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं थी। फिफ्थ डे के बाद मुझे इम्प्रूवमेंट देखना स्टार्ट किया। उसके पहले तो मुझे लिप्स पे भी बम्प्स आने लग गए थे। दैट्स सो हॉरिबल, बाहर ही नहीं जा पा रही थी। आईना देखती थी तो मुझे ये लगता था कि क्या हो गया मेरे साथ, तो चाहे व्हाटएवर। तो दैट्स द रीज़न. आप जो मैंने बताया है उसी तरीके से आप ट्रीट करोगे, इसी तरीके से skin infection को ट्रीट किया जा सकता है। That's all. Thank you for watching. If you like this video, please give this video a big thumbs up.